हेलो नमस्कार सास्रियागाल और केमचो और जो भी जिस भासा में समझता है उसी भासा में उसको नमस्कार करते हैं आज इस वीडियो में एक नए एकसरसाइस का सलूशन जिसका नाम है 1.2 क्लास 9 की बात हो रही है और NCRT का सलूशन हम कर रहे हैं आपके स्क्रीन पर सवाल दिख रहा होगा पहला सवाल ट्रूर फोर्स बतलाना है फिर कारण को बतला देना है कि क्यों ऐसा है तो पहला सवाल क्या है एवरी इरेशनल नंबर इसको एस प्लेइन में करूँगा बहुत यहासानी से आप यहाँ पर देखो और आपको यह पता होगा पहले से में भी कि जो रियल नंबर होता है उसका डिफिनीशन क्या है आप्यशनल नंबर किसको बोलता है तो रियल नंबर इसको एस ए कॉलेक्षिण ऑफ रेशनल नंबर एड इरेशनल नंबर जैंपरी है ना तो rational number का अलग group है यह rational number का अलग group है rational number में कौन आ जाएगा 2 by 3 आ सकता है सिर्फ 3 आ सकता है minus 2 आ सकता है है ना root under 4 आ सकता है because root under 4 का value क्या होगा 2 होगा तो यह सारे number जो मैंने अभी बतलाया आपको इसके अलावा तो बहुत सारे है लेकिन यह सब उदाहरन जो है example है rational number का e rational number की बात अगर करें हम तो कौन होगा root under 2 हो सकता है root under 3 हो सकता है root under 5 हो सकता है इस तरह का जो collection होता है वो e rational number का collection होता है सवाल क्या पूछ रहा है कि क्या हर एक e rational number real number हो सकता है तो कितना simple सवाल है और इसका जवाब क्या होगा first number का true क्यों true होगा क्यों सही है ये सही इसलिए है क्योंकि ये वाला और ये वाला का mixer ही real number है और सवाल क्या बोल रहा है कि क्या e rational number जो सारा है वो real number होगा तो देखो 2 by 3 को rational number भी बोलेंगे बट real number भी बोलेंगे root 2 को e rational number बोलेंगे बट उसको real number भी बोलेंगे ग्योंकि real number के ही ये दो branch होगे clear बात समझे में आई तो हमने लिखा यहाँ पे true और साथ में मैं क्या लिखूंगा कि root 2 is an irrational number root 2 क्या है? irrational number है but it is also a real number है ना? but ये real number भी है clear बात हो गई तो ये आप example वाला तरीका आपना सकते हैं कोई एक number ले करके उसको explain कर लेंगे कि वो कैसा number है? irrational number है लेकिन उसको हम real number भी कर सकते हैं इतनी बाते समझ में आगई तो पहला सवाल बहुत ही असान था उसका कारण आप इस तरीके से लिख सकते हैं तो second one है कि every point on the number line is of the form root under aim where aim is a natural number तो क्या number line का हर एक जो point होता है है ना? तो पहले number line बना देता हूँ second number की बात हो रही है तो मैं second number को समझाता हूँ थोड़ा अलग तरीके से यह number line है इसमें अगर middle की बात करूँ तो मैं इसको किस से denote कर सकता हूँ सुन्ने से अगर मैं आगे जाओ तो क्या होगा one उसके बाद two उसके बाद three उसके बाद four उसके बाद five होगा अगर पीशे जाओंगा क्या आएगा minus one minus two minus three minus four इस तरीके से आ सकता है अब बात यह हो रही है कि क्या यह सभी number इस रूप में represent हो सकते है root under aim जहाँ पे aim क्या हो natural number हो अब यही सवाल है इसको थोड़ा आसानी से हम लोग समयने का प्रयास करते है तो जैसे मान लीजे यहाँ पे बात हो रही है one की तो one को root under one लिखा जा सकता है सही बात है यहाँ पे अगर two है तो मैं root under four लिख सकता हूँ सही बात है because four natural number है but मैं zero की जब बात करूंगा तो root under क्या होगा बतलाईए zero होगा but sorry root under zero होगा root under zero का value zero होता है but यहाँ पे zero natural number नहीं है but यहाँ पे zero natural number नहीं है और सर्त क्या था कि root के अंदर जो number है वो natural number होना चाहिए लेकिन ऐसा पे यहाँ पे तो हो नहीं रहा है तो यह गरबड हो गई, तो पहला गरबड यही है कि यह number line का ही एक भाग है 0, बट यहाँ पर अगर हम देख रहे हैं, तो root under के अंदर अगर 0 रख रहे हैं, तभी 0 आ रहा है, कोई natural number रखने से 0 नहीं आ रहा है, ठीक है, और उसी तरीके से, अगर मैं बात करूँ, minus 1 की, तो minus 1 जो होता है, वो किसी भी ऐसे number का value नहीं हो सकता है, जो natural number हो, जैसे अगर माल लो 1 है, तो 1 का value 1 ही आएगा न, थोड़ी है minus 1 आ जाएगा, ठीक है, तो minus 1 का representation इस वाले form से नहीं हो रहा है, अगर यहाँ पर root under aim है और aim natural number है तो, वो आगे class में जानना है, जब आप 11 में जा हो जाएगी, natural number से नहीं हो पाएगा, क्योंकि root under 1 का value 1 होता है, not minus 1 होता है, तो न minus 1 represent हो पा रहा है, न minus 2 represent हो पा रहा है, 0 भी नहीं, minus 3 भी नहीं, minus 4 भी नहीं, है न, और यह सब हो पा रहे है, तो लेकिन सवाल क्या है कि every number, सभी जो, sorry, every point, यानि सारा point क्या represent हो रहा है number line क तो बिलकुल नहीं हो रहा है, देखो इतना सारा नहीं हो रहा है, सारा negative number नहीं हो रहा है, तो पहले क्या लिखेंगे, false, हमारा answer पहले क्या होगा, false, और उसके बाद जब region की बात आएगी, तो region में हम, यहां पे अब कितने कारण लिख सकते हैं, दो कारण लिख सकते हैं, और एक कारण हम निगेटिव नंबर का लिख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं रिजन लिख देता हूँ, तो रिजन नंबर वन क्या होगा? लिखेंगे, जीरो इस नॉट ए स्क्वाइर रूट अफ एनी नेचुरल नंबर, कोई भी नेचुरल नंबर का स्क्वाइर रूट जीरो नहीं होता है, ठीक है न, इस कारण से मैं ये लिख रहा हूँ, कि हर एक पॉइंट जो नंबर लाइन का होता है, उसको हम इस रूप में रिपरजेंट कर सकते हैं, रूट अंडर एम के फॉर्म में, जहां पे एम नेचुरल नंबर हो, ठीक है, रूट अंडर का मतलब क्या हुआ, स्क्वाइर रूट, स्क्वाइर रूट लगा रहते हैं, बात यहां पे समझ में आई, और रीजन नंबर टू में क्या लिखेंगे, और निगेटिव नंबर, जितने भी नंबर है निगेटिव, और निगेटिव नंबर और नंबर लाइन, अभी आपको एक्जामपल दिखाया है मैंने, उस्से समझ में आ रहा होगा, तो आल निगेटिव नंबर और नंबर लाइन, नंगर लाइन, कान नौट भी, represented in the form of root under aim where aim is a natural number जहाँ पर aim क्या है natural number है तो यह दो कारण आप लिख सकते हो इसके अलावा भी कुछ कारण और मैं मतलब करवा सकता था बट ठीक है दो कारण इस तरीके से अगर लिखोगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी तो मुझे लगता है second number जो है false और उसका जो कारण है वो आपको समझ में आ रहा होगा number third है every real number is a irrational number ज़स्ट पहला जो question है number first उसका just opposite है उसमें क्या बोल रहा था क्या हर एक irrational number real number हो सकता है है ना तो हमने बोला था yes हो सकता है because root two भी irrational number है और real number भी है पर यहाँ पे सवाल यह बोल रहा है इस वार अलग क्या हर एक real number irrational number हो सकता है तो बिलकुल नहीं क्योंकि इसमें rational number का भी collection है तो इसमें तो पहले हम कारण में मतलब answer में क्या लिखेंगे answer में हम लोग लिखने वाले है false कि गलत बात है ऐसा तो possible नहीं है है ना भेले ही आप चाहा रहे है कि सही हो जाए लेकिन ये तो गलत होगा यानि answer क्या हमारा होगा false ठीक और इसके reason में क्या लिखेंगे तो reason में ये होगा कि two by three या मैं two ही ले ले लेता हूँ two is a real number two क्या है एक real number है है ना but not a rational number e rational number but ये e rational number नहीं है simple सी बात two क्या है rational है तो real number तो है ही ना rational है तो लेकिन ये e rational नहीं है तो इस तरीके से आप इसको बना सकते हैं समझ सकते हैं और चीजों कर सकते हैं ठीक है अब अगला सवाल इसमें है सेकेंड नंबर की बात हो रही है स्क्रीन पर आपको सवाल दिख रहा होगा are the square roots of all positive integer irrational क्या हर एक positive integer का square root irrational होता है यहीं संटेंस को समझें पहले क्या बोल रहें square root का मतलब क्या होता है यह होता है और बात हो रही है हर एक integer की positive integer की positive integer कहां सुरू होगा फिर किस से शुरू होगा थी सेख फिर क्या जाएगा फोर और इस तरीके से हम सारा positive number को लिख सकते हैं ठीक है तो are the square root of all positive integer irrational क्या irrational होता है है ना तो check out करते हैं यहीं पर गरबढ हो गई first number में ही root under one जो होता है उसको हम one का square लिख सकते हैं और square से root कटेगा तो क्या value आजाएगी one जो rational है पहला ही गलत हो गया root two जो होता है वो irrational होता है तो यह तो मान लेते हैं कि सही है root three irrational है तो इसको भी मान लेते हैं सही लेकिन यहां पर क्या बोल रहा है every number की बात हो रही है are the square root of all positive देखिए all की बात हो रही है all positive integer irrational होता है कि नहीं तो 2 हो हो है और एक नहीं हुआ अगर इसकी बात करते है 4, 4 का वहलू है, 2 होता है, अब यह तो छोटा modeling होता है dURE है, बड़ा number होता है, मालूम है, हम क्या करते हैं यह वाला तरीका अपनाते हैं, प्राइम फाइकरिशन और फिर पेयर बनाते हैं, जिसका पेयर लग जाता है, वो क्या है rational है जिसका peer नहीं लग पाया वो क्या है बतला यह e-rational है तो यहाँ पर root under 1 और root under 4 जो है वो क्या है rational है और यह दोनों क्या है e-rational है तो यहाँ पर पहले क्या होगा are the square root of all positive integer e-rational यही सवाल है ना तो आपका answer होगा not है ना क्या लिखेंगे not और उसके बाद बगल में explain कर लेंगे example देना है तो example देंगे और example में क्या देंगे बतला यह root under 1 and root under 4 है ना is a rational number है ना root under 4 और root under 1 क्या है rational number है इस कारण से मैंने यह answer दिया है कि नहीं है तो example में यही था कि root under 1 और root under 4 जो है एक ऐसा number है इसके अलावा ही बहुत सारा number है बट मैंने दो दे दिया है तो यह क्या है root के form में है और इसके बीच में जो number है यह क्या है चलिए अब थर्ड सवाल करते हैं उसके बाद फूर्थ सवाल इस एक्सराइस का करना नहीं है विकॉज जो classroom activity है तो class में करिएगा activity यहां पर सिर्फ हम solution कर देते हैं question number 3 का और वो question number 3 का solution एक असान तरीका से मैं कर देता हूं इसका तरीका तो एक दो है मतब दो तरीका मुझे जहां तक दिमाग में आता है जैसे यहां पर सवाल यह पूला रहा है कि सो करना है root under 5 को number line पे थर्ड number सवाल है root under 5 को so करना है number line पे तो मैं थोड़ा सा explain करता हूं root 5 को करने से पहले कि आप हर एक इस तरह का हर एक सवाल कर सकते हैं देखिए एक्जाम में जब question आएगा तो root under 1 से ले करके root under 10 के बीच का आ सकता है कोई भी number अब इसमें भी हर एक number का नहीं आता है जैसे root under 1 का बिलकुल नहीं आएगा उसी का आएगा जो e rational number होगा तो root under 1 नहीं है तो कौन होगा root under 2 और कौन हो सकता है root under 3 और कौन हो सकता है root under 4 होगा नहीं और कौन हो सकता है root under 5 बिलकुल root under क्या होगा 6 root under क्या होगा 7 root under क्या होगा 8 root under 9 ना और फिर क्या हो जाएगा root under 10 तो बस इतना ही किया जा सकता है इसके अलावा भी और भी सारे नंबर है बट मैं बोल रहा हूं बुक में और बुक में भी देखी रहे हो एंसी इट में सिर्फ एक रूट रफाइब बोल रहे हैं आरे सग्रवाल में कुछ ज्यादा जाएगा है और कोई बुक होगा अडिशन में थोड़ा और ज्यादा जासकता है कोई और पहले हम एक लाइन खीषेंगे ठीक है नब यह लाइन कितना सेंटीमीटर का होगा यह सोचना है बोलोगे सर रूट टू बनाना है तो हम वन वन यूज कर लेते हैं तो मतलब वन सेंटीमेटर का यह बनाए बिलकुल नहीं जरूरी नहीं है तुम यहां पर 3 cm ले सकते हो 4 ले सकते हो लेकिन यहाँ पर बगल में scale ले लेना और scale के रूप में लिख लेना कि तुमने scale क्या लिया है माल लीजे मैंने 3 cm का 1 unit लिया है 3 cm को हमने 1 unit denote किया है तो 6 cm कितना हो जाएगा 2 unit है न तो यहाँ पर आप 3 cm ले सकते हो क्योंकि यहाँ पर root 2 cm नहीं denote करना है root 2 denote करना है है ना इसलिए 3 cm को मैंने 1 unit माना है तो हमको 1 की जरूरत है हमको 1 के value की जरूरत है not 1 cm की जरूरत है 2 cm की जरूरत है ठीक है यहाँ पर 4 cm बड़ावर मान सकते हो 3 cm बड़ावर मान सकते हो अब क्यों मैं ले रहा हूँ 3 cm यह सवाल आता है क्योंकि यहाँ पर जब कोपी बनाओगा तो बहुत छोटा में बनेगा तो वो दिखने में मुश्किल होगी चेक करने में मुश्किल होगी और ऐसे अच्छा भी नहीं लाएगा पॉइंट आउट यही है कि पहले यहाँ पर हमने 1 unit लिया और 1 unit कितना का लिया बतलाएए जली बतलाएए 3 cm का और यहाँ पर हमने नाम रखा इस वाले point का O रख दिया इस वाले point का A रख दिया कुछ भी रख सकते हैं नेक्स्ट काम यह करना है कि आपको 1 unit यहाँ पर फिर 90 degree का कौन बनाते हुए फिर लेना है ठीक है ना 90 degree का कौन बनना चाहिए और वो आपको protector से भी बना सकते हो है ना या compass से बना सकते हो और यहाँ पर हमने नाम दे दिया इस point को B और फिर हमने O से B को मिला दिया सीधा ठीक है ना तो यह भी कितना हो गया 1 unit अब इससे देखो तो O भी नहीं निकल जाएगा बोलेंगे हाँ सर O भी क्यों नहीं निकलेगा क्योंकि O भी क्या है हाइपोटेनस है तो हाइपोटेनस का A square बराबर क्या होता है बताएए पर पेंडिकूलर का A square अब प्लस क्या होता है बेस का A square O A का A square ठीक है तो इससे O भी निकल जाएगा तो A B कितना है 1 है तो 1 का A square अब प्लस O A कितना है 1 1 का A square तो यह 1 का A square 1 होगा 1 का A square 1 होगा तो यह कितना हो गया है 2 तो O B square था से इधार आएगा तो क्या होगा रूट होगा यह जो नीज जो ओ बी है कितना आगेया다- है स्वाज मिर्ट crystalline है तो यह 12 आपका कम architect को इस एधार की तब बढ़े गा बढ़े का भड़ते यहाँ इस इस लाइन को बढ़या देंगे थोड़ा और यह जाके strike करेंगा एक जगह पहर मतलब intersect करेंगा और जिस जगchnís इंटर्सेक करेंगा उसको भी हम नाम दे देंगे जैसे हम नहां पर c दे अभ यहां से मतलब ओ से लेके c तक ये जो point है ये जो length है ये क्या है रूट टू है बन गया हमने number line हमने number line पे root two को represent कर दिया यह इसे बोलो अगर कोई tay लीफ है तो बोलो के बिल्कुल नहीं सर आराम से तो हो गया उसके बाद अगर मालो कि आप करना चाहते हो root three को है ना तो सबसे आसान दरीका बतला रहा हूं, root 3 को करने का, इसी से हो जाएगा, यहीं से हो जाएगा, ठीक है, तो देखो, यहाँ पे एक line दिख रही होगी, O, B, इसको straight line माल लेना है, कैसा line माल लेना है, straight line, और इस पे फिर से 90 degree, 90 degree का एक line खीचना है, और वो कितना unit, 3 cm का लेना है, तो कितना unit हो जाएगा, 1 unit, ठीक है न, और फिर इसको मिला लेना है, किस से, इस से, तो O, A, B, C हो गया है, अब यहाँ पे मैंने नाम दे दिया, D, ठीक है, और यहाँ पे कितना D को मना चीए, 90 का, वो तो बनाने आ जाएगा न आपको, अब यह अगर root 2 है, base, अब यह स सिर्फ तस्वीर की बात करोगे, यह राइट आंगल, ट्रेंगल है, यहाँ पे 90 है, यह सामने हाइपोटेनस हो जाएगा, तो इसमें हाइपोटेनस कोन है, बतलाओ, O, D है, तो O, D, square is equal to क्या होगा, नीचे base है, यानि O, B, square, प्लस, perpendicular, यानि क्या हो जाएगा, B, D, square, तो इधर क्या होगा, root 2 का square, plus 1 का square, root 2 का square क्या होता है, 2, square से root कर जाएगा, और 1 का square, 1, यानि कितना हो गया, 3, और O, D, अगर निकालना होगा, तो क्या होगा, square है, तो क्या होगा, square हो जाएगा, यानि O, D का value, root 3 हो गया, फिर से, निडल यहाँ रखेंगे, D पे रखेंगे, pencil और फिर जब उसको उपर से लेके आएंगे तो यह आगे जाके कहीं पर टिकड़ाएगा और इसको हम E नाम दे देंगे यानि O से ले करके कहां तक E तक यह क्या हो जाएगा आपका root 3 हो जाएगा अब बहुत ही simple बात है root 3 जब भी बनाना होगा तो आपको root 2 पहले क्या करना होगा बनाना पड़ेगा तो पहले root 2 बना लेंगे और फिर जाकर के root 3 denote कर सकते हैं ठीक है इतनी बदे समय में आ गई और root 4 तो करना नहीं है because root 4 का value क्या होता है 2 तो उसकी जरूवत ही नहीं है तो इसको ऐसे ही cancel कर लो 1 की भी जरूवत नहीं है 1 भी cancel हो गया अब बात कर लेते हैं root 5 की तो root 5 मैं थोड़ा असान बना देता हूँ और root 5 कैसे करेंगे वो थोड़ा देख लेते हैं तो मैंने पहले base समझा दिया है अब शिर्फ मेरे को root 5 बनाना है और वो मैं आपको एकदम असानी से करके दिखाता हूँ देखे root 5 जो होता है वो अब ऐसा दिमाग लगाना है कि कैसे हम किन-किन numbers को जोड़ों कि 5 आ जाए तो देखो बहुत ही simple है एक तो 4 को जोड़ना पड़ेगा और एक 1 को जोड़ना पड़ेगा बोलेंगे यही दुनों number को क्यों जोड़ा 3 और 2 भी तो होता है तो बोलेंगे यह दोनों perfect square के form में है इसलिए मैंने ऐसा जोड़ा है ठीक है तो इससे थोड़ा आसान हो जाएगा बोलेंगे कैसे sir तो देखो हम यहाँ पे एक line लेंगे और इस बार जो line होगा वो two unit का लेंगे बोलेंगे क्यों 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 कि देखो मुरे को four लाना था दो का square क्या होगा four और फिर हम यहाँ पे one लेंगे because यहाँ पे one unit लाना है तो one का square क्या होता है one तो यहाँ पे one unit ले लिया और फिर मैंने यहां से इसको मिलाया, जैसे मैंने पिछली बार किया था, इसका नाम रखा O, इसका नाम रखा A, इसका नाम रखा B, और यहां पर 98 का एंगल बन गया, और फिर से वही फर्मूला लगाया, OB क्या हो जाएगा, हाइपोटेनस, तो OB का स्क्वाइर is equal to क्या होगा OA का स्क्वाइर, यानि base का स्क्वाइर, और प्लस क्या हो जाएगा, perpendicular का स्क्वाइर, ठीक है, तो OA जो है, वो क्या है, देखो 2 है, तो 2 का स्क्वाइर क्या होगा, 4, 4, और AB जो है, 1 है, तो 1 का स्क्वाइर क्या हो जाएगा, 1, तो 4 और 1 कितना हो गया, 5, बोलो ना यार, 5, और ओभी मेरे को निकालना है तो इसक्वार है इधर क्या होगा अंडर रूट फाइव तो यह वाला वैजू अंडर रूट फाइव आ गया अब फिर से वही निडिल यहां रखेंगे और बी पर रह करके ऐसे खीचेंगे तो जाकर के जहां पर कट करेगा उस वाले लाइन को क कहेंगे उस वाले पॉइंट को क्या बोलेंगे रूट अंडर फाइव तो रूट अंडर फाइव का हो गया रिपर्जेंटेशन तो मुझे ऐसा लगता है कि जो पहले एक्जांपल मैंने दिया रूट अंडर टू का रूट तरीका वह आपको थोड़ा ज्यादा हेल्प करे यहां पर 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 परपंडिकूला लाइन खीचा ऐसे और यह वन उनिट ही लिया मैंने तो यहां से ले करके यहां तक तूर रूट अंडर फाइव हो गया और मैं फिर से यहां से इसको मिला दूंगा यह जो नया मेरा बना है बिल्डिंग ठीक है ना और इसको मैं नाम दे अगर आप ध्यान से देखोगे और एक अलग तस्वीर बनाओगे तो यह तस्वीर आपको कुछ ऐसा नजर आएगा और इसमें यह मानलो ओ है और यहां पे डी है और यहां पे सी है तो यह जो ओडी हो गया वो क्या आप डिनोट करेगा रूट अंडर फाइब वह जो है वो स्कॉंडिनेट लिया हुआ है अब बतला ओ यह हईप नर फिर से नहीं हो जायेगा तो फिर से हम फिर आप फिर से क्या है ओ सी स्वाइब is equal to О.C.Square is equal to क्या होगा O.D. Plus O.D.Square плюс क्या D.C.Square O.D. क्या है Root Under 5 का Square हो जाएगा Root Under 5 है ना O.D. और D.C. कितना है One तो One का Square Root Under 5 का Square क्या होगा Five Square से Root कटेगा One का Square One यानि Six हो जाएगा यानि O.C. is equal to क्या पेंसिल और फिर आगे जागे गिराएंगे तो यह भी तरीका है तो इस तरीके से हमने खदम कर लिया है 1.2 मिलते हैं अगले वीडियो में अगले एक्सरसाइज के साथ जिसका नाम है 1.3